Hello student, good morning. Jai Swaminarayan. So, UNIT-2 Organizational Security and lecture number 5 and topic name is password protection, how to create strong password. Okay, I think हमने पहले ही लेक्चर में हमने डिसाइड किया था कि स्ट्रॉन्ग पासवर्ड कैसे क्रिएट करते हैं, उसी के ही बारे में 2.4 में है। ये हमारा लास्ट टॉपिक है, फिर ये हमारा जो UNIT-2 है वो कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं कि use different password everyone. Okay, यानी कि हर एक पर्सन को अपना पासवर्ड है वो डिफरेंट रखना चाहिए। तो कैसे रखना चाहिए, तो why would you do this when it is so easy to just type FIDO at every password prompt. Here's why: if FIDO gets cracked once, it means the person with that into now has access to all your online accounts. यानी कि ये जो FIDO है, ऐसे ही जो लोग होते हैं वो अपना पासवर्ड होते हैं वो अपना नया नाम, अपने नेम, अपने पिट नेम, अपने फैमिली मेंबर से कोई बर्थ डेट हो उसी तरह रखते हैं। पर ऐसे जो फीडो है ऐसे कोई अलग टाइप का अगर रखते हैं तो क्या होता है कि जो भी अपना अकाउंट जो है वो क्रैक करना चाहता है वो नहीं हो पाता है अखर से। ठीक है, नेक्स्ट आएगा कि अवॉइड कॉमन पासवर्ड। ओके, तो इसमें क्या आएगा कि if the word you use can be found in the dictionary, it's not a strong password. यानी कि आप जो डिक्शनरी में अपने पासवर्ड के लिए आप डिक्शनरी चेक करते हो तो आपको कोई स्ट्रॉन्ग पासवर्ड नहीं मिलेगा। इसके लिए अपने माइंड्स को, आपको अपने माइंड को सेट करना होगा कि कैसे मैं कैपिटल ए टू जेड जो कैपिटल लेटर है और कैरेक्टर है, हमारे कैरेक्टर है, कैपिटल लेटर है, डिजिट नंबर है, उसके थ्रू आपको वो जो पासवर्ड है वो मिलता है स्ट्रॉन्ग। पर यहाँ पे हमें क्या बात करनी है, कॉमन पासवर्ड की। तो कॉमन पासवर्ड में क्या क्या आता है वो देखना है। तो फर्स्ट नंबर में if you use number और letters in the order they appear on the keyboard. For bracket में मैंने लिखा है 1 2 3 4 और QWERTY is not a strong password. यानी कि आप अपना कोई नम-, नाम लिख देते हो और 1 2 10 जो, अ, नंबर है वो रखते हैं तो it's not a strong password, it's a common password. Okay, if it is the name of your relative, your kids, your pet, pet name, favourite team और सिटी of your birth guess is what it not it's not a strong password. यानी कि अपना नाम है, अपने किड्स का नाम है, अपनी फेवरेट कोई टीम का नाम है, बर्थ डेट का आपका प्लेस है, वो सब आप रखते हो, गैस करते हो कि मुझे ए पासवर्ड रखना है, तो it's a not strong password. If it's your birthday, anniversary, date of graduation, even your car license plate number, it's not a strong password. It does not matter if you follow this with another number. These are all things hackers would try first. They write program to check these kinds of password first in fact. यानी कि जो हैकर है, जो पहले मैंने आपको बताया था कि अपनी एनिवर्सरी डेट है, आपने जब जिस साल ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है वो है, अपना कार का नंबर है, और फिर अपने अपने किड्स का नाम है, वो सब आप रखते हैं, तो हैकर क्या करते हैं, पहले उसे ट्राई करते हैं, उसके थ्रू अगर आपने बाई चांस नंबर लिख दिया है, बाई चांस सॉरी अपने नंबर का पासवर्ड में यूज़ कर लिया है इसमें से, तो हैकर क्या करते हैं, पहले इसे ट्राई करते हैं और बाई चांस आपका अकाउंट हैक हो जाता है। ओके, नेक्स्ट आता है कि strong password solution. Strong password solution के लिए कौन कौन सी मीन्स के स्ट्रेटजी है वो हमें देखनी है। तो पहले हम सीखेंगे कि how to build strength. Okay, तो to create a strong password you should use a string of text that mix number, letters that are both lower case and upper case and special character. यानी कि आप अपने स्ट्रिंग है, टैक्स टैक्स का कोई नंबर है, लेटर्स है, वो आप अपर केस लोअर केस में स्पेशल कैरेक्टर के साथ यूज़ करके रख सकते हो। It should be eight character preferred by many more, a lot more. The character should be random and not follow from words alphabetically or from your keyboard layout. Okay, यानी कि मैक्सिमम एट का कैरेक्टर का आप पासवर्ड रख सकते हो यार इससे ज़्यादा भी आप रख सकते हो। नेक्स्ट मैंने एक इमेज आपको दी हुई है, उसमें लिखा है कि स्ट्रॉन्ग पासवर्ड की टिप्स, यानी कि आपको डू यानी कि कैसे रखनी है और डोंट आपको क्या नहीं रखना चाहिए। तो पहले जो डू में है वो हम देखते हैं कि स्ट्रॉन्ग पासवर्ड की टिप्स क्या है, how to build strong password. Okay, तो seven to ten characters maximum आपका लॉन्गर होना चाहिए। मिक्स it tip यानी कि अपना नंबर है, अपर केस है, लोअर केस है, आपका जो मोबाइल नंबर है, कोई कंप्यूटर के डिजिट का वर्ड है, वो आप सब मिक्स करके आप रख सकते हो। और डोंट में क्या है कि आप ए बी सी फॉर्मल नहीं रख सकते कि A B C at the rate one two three four, वो ऐसा आप पासवर्ड नहीं रख सकते। नो पर्सनल इन्फो, आप पासवर्ड में अपना जो पर्सनल जो इंफॉर्मेशन है उसके थ्रू भी आप नहीं रख सकते। नो सिंगल वर्ड, यानी कि don't use any single word of you can't find ही, यानी कि डिक्शनरी में से कोई भी आप जो सिंगल वर्ड है वो भी नहीं रख सकते। ओके, नेक्स्ट आता है क्रिएट अ स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, तो डोंट यूज़. ओके, तो जब भी आप अकाउंट में आप ओपनिंग करते हो और रजिस्टर करते हो और आपको पासवर्ड डालना है तो ये जो कॉमन वर्ड्स है उसकी जो स्ट्रीक है स्ट्रॉन्ग पासवर्ड की, इसके थ्रू आप कर सकते हो। न्यू पासवर्ड, तो न्यू पासवर्ड की हिंट है यहाँ पे मैंने दी हुई है कि hints for a strong password. तो आप कैसे कर सकते हो, तो should not use no words, can not contain the user name, must be at least eight character long, upper case lower case character, must contain number, special character का यूज़ करके ये जो मैंने पहले ये जो लिया हुआ है न्यू पासवर्ड में, इस तरह से आप क्रिएट करके अपना जो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड है वो क्रिएट कर सकते हो। नेक्स्ट आता है so how do you make such a password. आप सच में कैसा पासवर्ड मीन्स के बनाना है, तो स्पेलिंग अ वर्ड बैकवर्ड, यानी कि for example turn New York into crayon, यानी कि आप जो भी वर्ड्स लेते हो उसको बैकवर्ड यानी कि उसे उल्टा करके रख सकते हो आपको। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने क्या लिया है न्यूयॉर्क, और यहाँ से बैकवर्ड में मैं क्या क्या कर दिया है क्रेयॉन। ऐसे आप अपना पासवर्ड बना सकते हो स्ट्रॉन्ग यूज़। यहाँ पे सेकंड लाइन में मैंने क्या किया है कि जो मैंने वर्ड्स लिया है उसको बैकअप में मैंने कोई स्पेशल डिजिट का यूज़ किया है, ऐसे रख सकते हो। थर्ड नंबर में भी ऐसा ही है, रैंडमली कैपिटल नंबर मैंने जो भी कीबोर्ड से मुझे याद आया वो डाला है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और फोर्थ नंबर में मैंने क्या किया है कि आप यहाँ पे देख सकते हो फोर्थ नंबर में कि कि फोर्थ नंबर में आप देखते हो कि थर्ड के पास मैंने जो स्पेशल कैरेक्टर की जो साइन है वो यूज़ की है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। ऐसे आप कोई भी कैरेक्टर लेके उसे जो जो आपने जो स्पेलिंग डिसाइड किया है, सपोज़ कोई सिटी का नाम प्लेस किया है उसे बैकवर्ड में बीच में कोई डिजिट डाल के कोई स्पेशल कैरेक्टर का यूज़ करके आप स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट कर सकते हो। नेक्स्ट आएगा कि password selection strategy. For example first of हम देखते हैं कि यूज़र एजुकेशन, तो user can be told the importance of using hard to guesses password and can be provide with guidelines for selecting strong password. Computer generated password, computer generated password also have problem. If the password are quite random in nature, user will not be able to remember and write it down. Next आएगा कि रिएक्टिव Password checking. The system periodically runs its own password crackers to find guessable password. The system cancels password that are guessed and notify user. Consume resources. Hackers can use this on their own machine with a copy of the password file. Can they get the password file? Protected password checking. The system check at the time of selection if the password is allowable. With guidelines from the system, user can select memorable password that are difficult to guesses. यानी कि आप भी जब भी अपना STRONG PASSWORD create करते हो तो जिस भी सिस्टम में आप करते हो पासवर्ड अपना डालते हो तो ऐसा पासवर्ड रखो कि जैसे कोई कंप्यूटर की कीवर्ड से आप ने देखा कि कंप्यूटर के रिलेटेड ना रखो, ठीक है। फिर अपनी फ़ाइल का जो नाम दिया है वो ना रखो और ऐसा पासवर्ड रखो कि जो हैकर है वो उसे यूज़ भी ना कर सके और जब भी वो आपका अकाउंट हैक करना चाहता है तो वो कर ना सके। यानी कि आपको इतना STRONG PASSWORD रखना है कि हैकर को पता भी नहीं चले और आपका पास मीन्स कि जो अकाउंट है वो सेफ रहे। पर अकाउंट सेफ रखने के लिए जब भी आप अकाउंट में अपना पासवर्ड डाल, डाल, डालते हो, रजिस्टर करवाते हो न्यू अकाउंट ओपनिंग के बाद, तो आपको पूछता है कि this password is save allow या ब्लॉक। अगर आप अलाउ कर देते हो तो नेटवर्क साइड पर वो सेव हो जाता है, ओके। तो नेटवर्क साइड पर सेव हो जाता है तो हैकर इजीली अपना जो पासवर्ड होता है वो चेक करके आपका अकाउंट हैक कर सकता है। यानी कि जब भी आपको पूछे कि अपना ईमेल और आपका पासवर्ड आपको सेव करना है तो वो साइट आपको ऑलवेज ब्लॉक रखनी है, ठीक है। Components of a good password, यहाँ पे मैंने कुछ कंपोनेंट दिए हैं जिसके आप गुड पासवर्ड मीन्स के आप अलाउ कर सकते हैं। 8 कैरेक्टर फर्स्ट ऑफ लॉन्ग होना चाहिए। नेक्स्ट आएगा कि अपर केस लोअर केस में स्पेशल कैरेक्टर मीन्स के फंक्शन मार्क्स, यानी कि जो आपका है मल्टीप्लिकेशन डिवीज़न वो जो है वो सब मार्क्स रख के आप कर सकते हो। It should not contain dictionary word, यानी कि आपका डिक्शनरी में से कोई भी वर्ड नहीं लिख सकते। It should not contain the user personal information such as the name, family member name, birth date, pet name, phone number, any other detail can easily be identify. Okay, यानी कि आप जो अपना फैमिली मेम्बर का जो नाम होता है वो मिक्सअप करके आप रखते हो तो जो यूज़र की जो पर्सनल इंफॉर्मेशन जो होती है वो आप मिक्सअप करके रखते हो तो वो इजीली हैकर जो है वो फाइंड आउट नहीं कर पाते, ठीक है। It should not be the same use user login user name, यानी कि अपने जिस नाम से लॉगिन करवाए है उस नाम से आपको पासवर्ड क्रिएट नहीं करना है, ठीक है। It should not be the difficult password are supply by the system vendor such a password guest admin and so on, ठीक है। या आप बोल रहे हो कि पहले मैंने बोला था कि आप पर्सनल इन्फॉर्मेशन में से कोई भी पासवर्ड के लिए सिलेक्ट नहीं कर सकते, वो कॉमन होता है, पर जो अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है उसमें से कोई भी आप मिक्सअप करके आप बनाते हो तो वो आपका STRONG PASSWORD बनता है, ठीक है।